कल शाम तो कोई भी खराब खबर नहीं आई, बल्कि वॉलमार्ट के नंबर्स अच्छे आए थे, गाइडेंस उन्होंने बढ़ाई है अपनी, जॉबलेस क्लेम्स इनके कल गिर कर आए, कोई भी ऐसी कल नेगेटिव खबर नहीं थी, तो फिर क्यों डेज लो पर डाउ बंद हुआ 300 पॉइंट गिर कर?
वक्त वक्त की बात थी ये, मतलब वो अगर वो दार्शनिक तरीके से कहते तो सब मोह माया है, क्या रखा है इसमें।
हाँ।
कभी हर खराब खबर पे बढ़ता है, कभी हर अच्छी खबर पे घटता है।
हाँ, ये भी होता है, घटता है जी,
ये मार्केट है, मतलब इसको जानने पहचानने समझने की एक ज़रूरत से ज़्यादा कोशिश करनी नहीं चाहिए, बजाय ये कि वो क्या कह रहा है सुन लो ध्यान से और उस पर उसके हिसाब से आप एक्ट कर लो।
राइट, हाँ, राइट,
तो ये ये मार्केट का कई बार ट्रेंड होता है। तेजी के मार्केट में आपको मतलब ऐसी खबरें आएंगी जिनसे आपको लगता है कि गिरना चाहिए, कि ग्रोथ कम हो रही है, ठीक है, नौकरियां जा रही है, और तेजी का मार्केट हाँ हाँ वेरी गुड, ब्याज दरें नहीं बढ़ेंगी, ठीक है, मंदी का मार्केट है।
राइट, और लो, सही बात है,
सो हर इकोनॉमी के हर एक डेटा की दोनों तरह से इंटरप्रिटेशन होती है। उसको आप अच्छा देखो सोचोगे तो कुछ ना कुछ अच्छा दिखेगा, खराब सोचोगे तो खराब दिखेगा। जैसे कि नौकरियां नहीं आ, हो रही है America में, तो इकोनॉमी के हिसाब से देखें तो नौकरियां नहीं हो तो इकोनॉमी धीमी पड़ेगी, तो इकोनॉमी, लेकिन सामने आपको पता है कि ब्याज दरें नहीं बढ़ेगी। सो हर हर एक डेटा के इकोनॉमी में दो विश्लेषण होता है। वो कहते हैं ना कि जहाँ पांच इकोनॉमिस्ट एक साथ हो वहाँ सात ओपिनियन आती है।
सात ओपिनियन, करेक्ट सर,
तो आ, हर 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 एक की वो हो सकते हैं। अभी सिंपल सी चीज़ है कि मूड माहौल बिगड़ा हुआ है America का, प्रॉफिट बुकिंग है किसी भी वजह से हो, कोई भी हो, और ऐसे में कोई भी अच्छी खबर को बाजार इग्नोर कर रहे हैं और बुरी खबर पर तुरंत एक्शन दे रहे हैं।
yes sir, चल रही है,
अब वैसे कल देखा जाए तो और एक्स्ट्रा बुरी खबरें कल कुछ नहीं है ये, जिसकी वजह से कि America आपको दो सौ नब्बे पॉइंट गिरता हुआ नजर आए। एक्स्ट्रा बुरी खबरें नहीं, जो जितनी पहले चल रही उतनी चल रही है, वही आपके डॉलर इंडेक्स एक सौ तीन पचास के आसपास ही है, वही आपके बॉन्ड सवा चार परसेंट से थोड़ा सा ऊपर के आसपास है, तो उतने के उतने ही है दीप, कुछ खास बदला नहीं है, राइट।
हाँ, एक्स्ट्रा बुरी खबर नहीं, यस सर, करेक्ट सर, जी।
लेकिन ये कि मूड माहौल थोड़ा सा ढीला है, लोगों को इक्विटीज है या फिर Risky Asset Class से थोड़ा सा पैसा निकालना है, ये एक ट्रेंड जरूर है कि risky asset class, risky asset class में क्या है, डेट तो कम होता है, ठीक है, करेंसीज कम होती है, सबसे ज़्यादा आपकी Risky Asset Class इक्विटी है, और ये सबसे ज़्यादा तब तक थी जब तक कि बिटकॉइन नहीं आए, क्रिप्टो नहीं आया।
जी, हाँ, जी, हाँ, करेक्ट सर,
अब उससे ज़्यादा क्रिप्टो हो गई तो कल आप देख लीजिए क्रिप्टो भी घट गया।
हाँ,
तो जितनी Risky Asset Class है वहाँ पर थोड़ी सी सेलिंग, अनवाइंडिंग, प्रॉफिट बुकिंग, बिकवाली, जो नाम आप देना चाहें दे दीजिए, वो ग्लोबली होता हुआ दिख रहा है। तो रिस्क से कम रिस्क, ये टेंडेंसी है इस वक्त ग्लोबल मार्केट्स की, स्पेशली America की।
राइट,
सोना भी गिरा है, है ना।
सोना भी गिरा है, यस,
सो मतलब ये कि आपको थोड़ा सा जहां भी रिस्क दिखती है वहां पे आपको पोजीशन हल्की करनी। ये ट्रेंड America के मार्केट दिखा, नौ दिन से सोना गिर रहा है, लगातार नौ दिन हो गए, कम नहीं होता है, नौ दिन सोना गिरना है।
नौ दिन से गिर रहा है सर, करेक्ट सर,
आ, तो मेरे ख्याल से थोड़ा सा ग्लोबल मार्केट के संकेत ढीले डाले हैं, उसको देखते हुए थोड़ी सी सावधानी रखने की ज़रूरत है। अब देखते हैं, हर रोज डाउ फ्यूचर दिखाते तो है, हरे रंग की तस्वीर शाम को पस्त हो जाते हैं।
जी।
Let's see tomorrow tonight but बाकी मामला इतना कॉन्फिडेंस बढ़ाने वाला है।
tonight देखना पड़ेगा।
हाँ हम रुकने की कोशिश भी करें तो ग्लोबल सपोर्ट नहीं है।
कॉन्फिडेंस बढ़ाने वाला नहीं है,
और अब आखिरी चीज़ जो बची थी वो और नहीं आ गई चाइना को लेकर।
ग्लोबल सपोर्ट नहीं है।
कल नेहा बताई रही थी कि चाइना के हाल बड़े ख़राब है।
हाँ, प्रॉपर्टी मार्केट में तो है ही उनका है बुरा हाल,
हाँ और उनकी one of the biggest property company है, उन्होंने दिवालिया घोषित होने के लिए न्यूयॉर्क में जाके अर्जी लगा दी।
दिवालिया फाइल कर जी
तो सोचो अब इसके असर तो होंगे ही होंगे ना, बड़ी कंपनी है।
होंगे सर, बिल्कुल बड़े असर होंगे
और सवाल ये नहीं है कि चाइना की एक कंपनी डूब रही है, ये बड़ी बात नहीं है।
जी।
फॉर एग्जांपल इंडिया में या America में या देश की सबसे बड़ी दिग्गज रियल एस्टेट कंपनी वो जाके बोले कि हम दिवालिया हो रहे हैं, तो उस सेक्टर का क्या हाल होगा, उस इकोनॉमी का क्या हाल होगा, करेक्ट।
हाँ, सेक्टर का क्या हाल है, एग्जैक्टली एग्जैक्टली
इसका मतलब क्या है, दिवालिया क्यों हो रहे हैं? या तो कंपनी की गलती है कि ओवर लीवरेज कर लिया, जरूरत से ज़्यादा एक्सपांशन कर लिया, है ना, दिमाग नहीं लगाए।
जी,
दूसरा ये अगर वो किया होगा तो क्यों किया होगा, कुछ सोच के किया होगा कि मैं इतना एक्सपांशन क्यों कर रहा हूँ कि लोग आएंगे, खरीदेंगे, इकोनॉमी मजबूत है।
करेक्ट सर, नहीं तो नहीं करोगे आप, एग्जैक्टली नहीं करेंगे, बिल्कुल
नहीं तो कोई नहीं करेगा ना ऐसे मस्ती मस्ती में तो नहीं करेगा ना, कुछ सोच के ही करेगा। सो अगर सोचो जिस एजम्पशन पे उन्होंने एक्सपांशन किया, कर्ज ले लिया, वो तो हो ही नहीं रहा, लोग खरीद नहीं रहे, माल बिक नहीं रहा, पैसा चुकाने के लिए पैसे आ नहीं रहे, तो दिवालिया आप हो रहे हो।
करेक्ट करेक्ट राइट
तो ये सिर्फ खाली एक कंपनी का दिवालिया होना नहीं है, ये इसको रिलेट करके आप देखिए चीन से कि चीन का हाल कितना ढीला है।
जी, हाँ, एग्जैक्टली
अगर उनकी इतनी बड़ी रियल एस्टेट कंपनी दिवालिया हो रही तो ये इस, इस हिसाब से डर ज़्यादा है।
डर ज़्यादा
अब पहले से वो हमारे America के मार्केट ढीले तो ही हैं, उसके ऊपर से और ख़राब खबर डाल दो आप ये, तो मतलब आपको ग्लोबल रिकवरी के हिसाब से फिर चिंता, क्वेश्चन मार्क। अब इसमें पॉजिटिव साइड देखो तो ये कि अगर चाइना के हाल ख़राब है तो फिर इन्फ्लेशन पे कंट्रोल लाने में थोड़ा मिलेगा। लेकिन इस वक्त क्या है, मार्केट का मूड ऐसा है कि अच्छी खबर पर को अच्छा नहीं देखना, ख़राब ही देखना है।
करेक्ट सर,
अभी चिंता वो नहीं है, अभी मार्केट मूड ढीला है तो हर खबर ख़राब दिखती है, और वही हाल America का। सो I think ये आग में घी डालने का काम कल evergrande ने किया है,
कर दिया ना। हम्म, तो एक तो America खराब, ऊपर से चाइना भी आ गया, हम्म, थोड़ा मुश्किल है।
थोड़ा मुश्किल,
तो हमारे लिए समझाइए, टफ टाइम ना, हमारे लिए थोड़ा समझाइए, क्योंकि।
टफ टाइम। हम्म।